जय हिंद दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। मैं हूं babaramdas और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti। मेरे साथ है भाई अवनीश पीएन शर्मा जी। अवनीश भाई राम राम,
baba जी आपको बहुत बहुत प्रणाम, आपके सभी दर्शकों को नमस्कार, जय जय श्री राम जी।
जय श्री राम। टोटी चोर की थूको और भाग लो जो ब्रिगेड है, इसको कहते हैं स्पिट एंड रन। एक था ना हिट एंड रन, तो इनका है स्पिट एंड रन। अखिलेश जी की जो थूको और भागो राजनीति है, मैंने सुना वो पूरी की पूरी बिल में घुसेड़ दी गई है। मैं दर्शकों के रेफरेंस के लिए बता दूं कि आज से तीन दिन चार दिन पहले समाजवादी पार्टी और उनके गुर्गों ने और उनके पिट्ठुओं ने, जो कि उन्होंने मीडिया में छोड़ रखे हैं और सोशल मीडिया पे छोड़ रखे हैं, एक खबर उड़ाई गई कि baba योगी आदित्यनाथ जी के नजदीकी एक पूर्व नौकरशाह के घर में पैंसठ करोड़ रुपए की चोरी हुई है। तो साहब, जिन नौकरशाह महोदय का नाम उछाल कर, जिनके बहाने से, क्योंकि वो उन योगी जी की जो सहयोगी टीम होती है सचिवालय की, उसके वो बड़े प्रमुख नौकरशाह रहे हैं, अभी भी उनके सलाहकार हैं, तो उनके बहाने योगी जी पे निशाना साध रही थी ये समाजवादियों की टीम। तो जैसे ही मैंने सुना है कि नोटिस वोटिस गया था, कोई अदालती नोटिस भेजा गया और तुरंत माफी मांग ली। एक वो जबरिया रिटायर आईपीएस हैं वो और उनकी पत्नी बहुत बड़े एक एक्टिविस्ट बने हैं, उन्होंने तो एकदम लेट के, जमीन पे लेट के थूक के चाटने वाली माफी मांगी है जबरिया रिटायर आईपीएस ने। क्या मामला क्या है जरा पूरा समझाइए, लखनऊ में चल क्या रहा है?
जी जी जी, आपने baba जी संदर्भ तो बता ही दिया कि, अ, उत्तराखंड में एक उत्तर प्रदेश काडर के भूतपूर्व आईएएस, और आपने तो संदर्भ भी बता दिया, उनसे जोड़ के ये खबर चलाई गई थी। हालांकि अगर बहुत खोजने पर दिखाई दिया तो एक प्रमोटी आईएएस जिनका कि रामनगर, उत्तराखंड के रामनगर जिले में एक गांव में एक मकान था जो खाली था, वो रहता परिवार लखनऊ है, वहां आठ और नौ, अ, सितंबर की दरमियानी रात एक चोरी हुई थी जिसका प्रॉपर एफआईआर दर्ज था। बहुत खोजने पर यह मिला। मजे की बात ये कि जिन कोठी, जिन सज्जन की कोठी का हवाला दिया जा रहा था वो एक एक्स आर्मी मैन की कोठी है। वो बेचारे परेशान है कि भैया हमको तो छोड़ दो, हमारी कोठी क्यों बदनाम किए पड़े हो।
उत्तर प्रदेश के बहुत सारे पत्रकारों ने सूत्र तलाशने के लिए उत्तराखंड को फोन किया और अंततः जो है उत्तराखंड के डीजीपी साहब को यहाँ तक कहना पड़ गया कि ऐसा है, कोई आधार हो तो लाके बताइए, अन्यथा इस तरह का जो पूछताछ आप लोग केंद्र खोल के और लगातार फालतू बातें कर रहे हैं तो मैं अब एफआईआर कराऊँगा। तो उसके बाद वहाँ बंद हुआ। जो दूसरा मामला आया है वो मामला तो साहब और भी मजेदार है। अखिलेश यादव जी ने एक अनाम अखबार, अनाम अखबार का मतलब अखबार का कुछ पता होता है ना कि फलाने अखबार, उसका ये एडिशन, उस इस डेट की, ऐसा कुछ नहीं है। अखिलेश यादव जी ने जो ट्वीट किया उस ट्वीट में उन्होंने विशुद्ध रूप से मजा लिया और इशारा किया अपने इकोसिस्टम को। उसमें यह खबर थी कि साहब उत्तराखंड में भूतपूर्व नौकरशाह के घर से 50 करोड़ रुपए, आपने तो पैंसठ करोड़, अब पता नहीं हो सकता है एक सौ पैंसठ करोड़, अगर ये मामला रुका नहीं होता तो मुझे पूरी उम्मीद है कि अब तक ये फिगर एक सौ पैंसठ करोड़ चली जाती। और उसमें यह भी लिखा हुआ था कि उनका परिवार, देखिए यहाँ सिर्फ नौकरशाह को नहीं, उनके परिवार को भी इसमें समेटा गया कि परिवार भी लेके इसको बड़ा चिंतित है, एफआईआर नहीं हुई है। ये ट्वीट उन्होंने किया और इस ट्वीट के बाद आपने जैसा कि कहा कि इकोसिस्टम के तमाम लोगों के बाकी थूकों और भागों वाले काम शुरू हो गए। साक्षी जोशी, उन्होंने वीडियो बना डाला। एक न्यूज नशा नाम का एक नशाखोरी सेंटर है यूट्यूब पे, उसने प्रॉपर वीडियो बना डाला। और अमिताभ ठाकुर जो कि जबरिया खुद को रिटायर कहते हैं और इस समय जबरिया नेता बने पड़े हैं, मैं उनको जबरिया नेता कहूँगा क्योंकि जनता की बेहद मांग पर नहीं हुए हैं, उनकी खुद की राजनीतिक महत्वाकांक्षा है। उन्होंने पहले तो एक्स पोस्ट पर बाकायदे पोस्ट किया और सीबीआई जाँच तक चले गए और वो चार कदम और आगे बढ़ते हुए उन्होंने बाकायदे उन अधिकारी अवस्थी जी का बाकायदे नाम लिखा, नाम लिख के उन पर निजी आरोप, और ऐसा नहीं लग रहा था कि वो आरोप है, बल्कि ये सारे लोग घोषणा कर रहे थे कि ऐसा हो गया है। एक होता है आरोप लगाना, दूसरा ये लोग घोषणा कर रहे थे। अच्छा, नूतन ठाकुर जो कि इन्हीं अमिताभ ठाकुर जी की पत्नी है, वो कहाँ पीछे रहने, रहने वाली हैं, वो तो जानी जाती हैं इसी तरह के काम के लिए, उन्होंने भी ये काम शुरू किया। उसके बाद संबंधित अधिकारी अवस्थी जी ने अपने एक्स पोस्ट से एक बड़ी पोस्ट लिखी और जिसमें उन्होंने कहा कि जो कुछ भी मेरे नाम को लेकर अनर्गल बातें की जा रही हैं, हम इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। और न सिर्फ ये घोषणा थी बल्कि कानूनी कार्रवाई यानी लीगल नोटिस इनिशिएट कर दी गई। 24 घंटे के भीतर जैसे ये लीगल नोटिस इनिशिएट हुई है, सबसे पहले वो जो न्यूज नशा नाम का जो एक टपरी मैंने बताया आपको, वहाँ से वो संबंधित वीडियो जिसमें उछल उछल के ये सारी दुर्भावना वाली उल्टियाँ की गई थी और सारे नाम, आरोप और परिवार को लेके, भ्रष्टाचार को लेके, व्यक्तिगत आरोप जिसमें चरित्र, मतलब हर तरह का आरोप लगाया गया था, वो वीडियो हटा लिया गया है।
उसके बाद अमिताभ ठाकुर जी ने अपने एक्स पोस्ट पर बाकायदे, अगर आप कहें तो मैं उसको पढ़ देता हूं कि उनकी भाषा क्या है, और सेम कॉपी करके वही पोस्ट जो है उनकी पत्नी उन्होंने भी डाला है, मैं दर्शकों के लिए पढ़ देता हूं। अमिताभ ठाकुर, आजाद अधिकार सेना, ये इनकी पार्टी है। मैंने श्री मैं कोटिंग, I am quoting, मैंने श्री अवनीश अवस्थी आईएएस रिटायर्ड के संबंध में सोशल मीडिया के समाचारों के आधार पर जांच की मांग की थी। उन्होंने इन खबरों को पूर्णतः निराधार और असत्य बताया है। अतः मैं पूर्व प्रेषित अपने एक्स पोस्ट को डिलीट कर उन्हें इससे हुई पीड़ा के लिए सार्वजनिक रूप से क्षमा प्रार्थना करता हूं। यही सेम भाषा है नूतन ठाकुर के एक्स पोस्ट की, और इन लोगों ने अपने जो पुरानी एक्स पोस्ट थी वो हटा दी। अब यहां सवाल यह आता है साहब, मैं अमिताभ ठाकुर जी से यह पूछना चाहता हूं, आपने एक्स पोस्ट हटा लिया, आपने माफी मांग ली, न्यूज नशा नाम की उस दुकान ने कंटेंट हटा लिया, लेकिन सर ये मीडिया वॉरफेयर का समय है। आप इस तरीके से किसी के व्यक्तिगत आचरण, किसी के चरित्र, किसी की ईमानदारी पर इतना बड़ा आरोप लगा के, और आरोप भी घोषणा करते हुए इस तरह से आप कर देंगे, समाचार तो जहां जाना होगा वहां पहुंच जाएगा, बातें तो जहां तक जानी होगी पहुंच जाएंगी। ये तो उस दौर की याद दिलाता है सर कि जब अखबारों में कोई चीज छप जाती थी और उसके बाद चार दिन के बाद एक छोटे से कॉलम में उसका जो है Disclaimer छाप दिया जाता था, क्षमा याचना छाप दिया जाता था। ये तो कोई बात नहीं हुई। आज अमिताभ ठाकुर जी से यह पूछना चाहिए कि आपने एक्सपोज पर यह माफी मांग ली, आप हटा देने की बात कर रहे हैं, लेकिन आप कई वीडियोस फॉर्मेट पर जो बाइटों में उछल उछल के इस बातों को दोहरा चुके हैं, उनके परिवार का नाम लेते हुए दोहरा चुके हैं, वो उल्टी कैसे समेटेंगे साहब, कैसे समेटेंगे आप? तो इसलिए ये पहले भी आप, आपके प्लेटफॉर्म पर जब बात हुई थी बाबा जी, तो यही हुआ था कि दरअसल ये हमला अखिलेश यादव जी ने प्रयास किया था योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री के ऊपर करने का, वहां कोई दांव लगा नहीं, तो फिर आसपास की टीम के किसी सदस्य पर अगर आप कर दें तो ये पूरी स्टोरी गढ़ी गई। और हमने जब पड़ताल किया तो इसमें कि भाई कहीं कुछ हुआ हो, तब वो बात निकल के आई कि 8-9 सितंबर में रामनगर में एक प्रमोटी रिटायर्ड आईएएस साहब के घर पे ऐसी कुछ चोरी हुई थी, लेकिन जिसमें कहीं कोई जमीन नहीं, कोई सच्चाई नहीं, तो ये एक सतही राजनीति है। और मुझे लगता है कि ये इस बात को प्रमाणित करता है कि कम से कम विपक्ष के पास उत्तर प्रदेश में यहां की सरकार, यहां के मुख्यमंत्री के खिलाफ कुछ नहीं है। तो जब कुछ नहीं है तो फिर गढ़िएगा, तो गढ़ने का तो यही हाल होता है।
अब यहाँ पर सवाल आता है कि आईपीएस अधिकारी रहे हैं अमिताभ ठाकुर जी, उनकी पत्नी कोई सड़क चलते हुए कोई महिला नहीं है कि जिन्होंने सोशल मीडिया पे किसी आधार पर कुछ कह दिया। स्वयं अमिताभ ठाकुर रिटायर्ड आईएएस रहे हैं, जबरिया रिटायर्ड ही अपने आप को कहते हैं। उनसे इस तरह की गैर जिम्मेदाराना हरकत, अभी जो मैंने पढ़ा वो कह रहे हैं सोशल मीडिया के आधार पर, सोशल मीडिया पे कुछ चलेगा और आप एक जिम्मेदार खुद को, अरे आप नहीं मानते हैं, कम से कम आप प्रशासनिक सेवा के रिटायर्ड अधिकारी हैं, आप जो है राजनीति कर रहे हैं, आपकी पत्नी सोशल एक्टिविस्ट हैं, आप दोनों अब नेता हो चुके हैं, तो ऐसे में आप जो है सोशल मीडिया के आधार पर इस तरह से किसी के जीवन पर, किसी की पर्सनल लाइफ पर, किसी की ईमानदारी पर इस तरीके से अटैक कर देंगे। अब यहाँ एक चीज याद दिलाना चाहता हूँ मैं, खास तौर से नूतन ठाकुर जी के संदर्भ में और इस अवस्थी परिवार के संदर्भ में। 2013-14, 2013-14 में जब लोकसभा का चुनाव शुरू होने वाला था तो चुनाव आयोग ने, चूँकि आप जानते हैं कि अवस्थी जी की पत्नी आदरणीय मालिनी अवस्थी जी, वो लोक गायिका, लोक गायिका हैं, प्रख्यात लोक गायिका हैं, पद्मश्री, और उनका जो है केवल लोक गायिका ही नहीं है बल्कि वो उपशास्त्रीय और शास्त्रीय गायिका भी हैं, गिरिजा देवी जी की शिष्य हैं। तो उनको चुनाव आयोग ने 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया और चुनाव आयोग की ये नियत और इस अभियान के तहत कि ज्यादा से ज्यादा वोटिंग हो, मालिनी जी ने कई प्रदेशों में कई प्रदेशों में घूम घूम के स्कूली बच्चों के बीच, रैलियों के बीच, उसमें एक अपना इलेक्शन कमीशन का एक फॉर्मेट होता है, वो डिस्ट्रिक्ट जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो कराता है और उसको प्रायोरिटी के आधार पर कराया जाता है। उसमें किसी पार्टी किसी का वो नहीं, ज्यादा मतदान, घर से निकलिए मतदान करने जाइए। नूतन ठाकुर इस समय अमिताभ ठाकुर जी जो है वो सेवा में थे, सरकारी सेवा में थे, नूतन ठाकुर जी एनजीओ चलाती थी। लेकिन दुर्भावना का इतिहास देखिए कि 2014 में मालिनी अवस्थी जी के इस अभियान के खिलाफ उन्होंने आरटीआई डाला और आरटीआई में उन्होंने पूछा क्या कि कितने लाख और कितने करोड़ रुपए का पेमेंट लेके अवनीश अवस्थी जी की पत्नी सुश्री मालिनी अवस्थी जी इलेक्शन कमीशन से क्या ये काम कर रही हैं, इस प्रोजेक्ट पे काम कर रही हैं। और जब उनको जवाब आरटीआई का मिला तो वो करारा जवाब था कि मात्र एक रुपया, मैं रिपीट कर रहा हूँ साहब, केवल एक रुपए के मानदेय कह लीजिए, फीस कह लीजिए, जो कुछ भी कह लीजिए, इलेक्शन कमीशन के एक रुपए के मानदेय या फीस पर मालिनी अवस्थी जी भारतीय लोकतंत्र में अधिक से अधिक मतदान हो 2014 में, इसके अभियान में जुटी थी। तो इसका अर्थ है कि इस परिवार से, अवस्थी परिवार से कम से कम ये इन दोनों व्यक्तियों का, इन इन दंपत्ति का पुराना एक रार है। आपने 10 साल पहले भी ये प्रयास किया था, इस तरह का चरित्र हनन करने का प्रयास किया था और उसमें भी फाइनेंस जुड़ा हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये सड़क चलते हुए लोग नहीं है सर, और ये लोग स्वयं को सोसाइटी का एक रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन करने वाला कहते हैं। और इस तरीके से भाई एक बार मैं अखिलेश यादव जी एक राजनीतिक व्यक्ति हैं, अखिलेश यादव जी एक राजनीतिक व्यक्ति हैं, उनका उत्तर प्रदेश में जो सत्ताधारी दल है उसके वो मुख्य विपक्षी पार्टी है। एक बार नेता का इस तरीके से लूज टॉक कर जाना ये तो समझ में आता है कि भाई ठीक है, पॉलिटिकल आदमी कर जाता है, लेकिन इस तरह की, और जैसे ही आपने नोटिस झेली उसके बाद आप ये कर रहे हैं, तो ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और मैं अंत में एक अपेक्षा करूँगा और मेरी अपील है कि इस माफी का कोई संज्ञान मिस्टर अवस्थी को नहीं लेना चाहिए और इस विधिक कार्रवाई को जारी रखना चाहिए। जी।
देखिए, मशहूर शायर कबीर दास जी ने लिखा भी है कि जो ताको काटा बुआ बो तो उसको भाला, वो भी साला क्या समझेगा पड़ा किसी से पाला। तो कबीर दास जी की इस शेरो शायरी का अक्षरशः पालन करते हुए मैं ये अपेक्षा करता हूँ कि अवनीश अवस्थी जी इस इस फर्जी, झूठी और मतलब दुर्भावना से भरी हुई माफी का बिल्कुल संज्ञान नहीं लेना चाहिए और इनको वो सबक सिखाना चाहिए। देखिए, जब आप इन इस तरीके से इन चोट्टों को, इन चोरों को, इन डाकुओं को जब इस तरीके से एक सिंपल मतलब आधे अधूरे मन से मजबूरी में मा, मांगी गई का संज्ञान लेके जब माफ कर देते हैं ना सर, तो इसी से इनका मन बढ़ता है कि अरे यार चलो कोई भी आरोप लगा दो, कल को साले को माफी मांग लेंगे। इसलिए सर, जो ताको कांटा बुआ है वो तो उसको भाला, इस पॉलिसी पर चलते हुए इनको कायदे से बांस करना चाहिए। और मैं इन थूक चट्टों को, ये थूक के चाटने वालों के लिए एक बात कहना चाहता हूं कि भैया, अव्वल तो जो बांस सड़क पर पड़ा है उसको अपने पिछवाड़े में लो मत, और ले लेते हो तो फिर हाय हाय मत करो और निकालो मत। अबे अब जब सड़क पे पड़ा हुआ बांस तुमने ले ही लिया तो फिर उसको घिसराओ, दो चार किलोमीटर ले जाओ। ये कौन सा तरीका हुआ कि कल मतलब तुम्हारा मुंह है या क्या है, हैं? कुछ भी मुंह से बोल दिया साले को, हैं?
ये, ये अच्छा ये तरीका कौन सा? अच्छा एक चीज और बताऊं, ये गुर्गे हैं, मैं आरोप लगा रहा हूं, ये समाजवादी के पार्टी के पाले गए कुत्ते हैं, जो कि मालिक ने बोला अतु अतु और एक टुकड़ा लगा दिया और बोला चलो बेटा भौंको अब, और भौंकना शुरू हो गए। अच्छा ये अखिलेश यादव वही है ना, मैं पिछले पिछले वीडियो में भी मैंने ये आरोप लगाया था, आज दोहरा रहा हूं। अखिलेश यादव को बोलिए कि मेरे ऊपर मानहानि का और कोर्ट का नोटिस भेज दे कि तुम्हारे बाप के पास, तुम्हारे चचा के पास साइकिल का पंचर लगवाने के लिए पैसा नहीं था और तुमने जनता का पैसा चुरा के इस देश को बेच के, प्रदेश को बेच के करोड़ों नहीं अरबों रुपए की संपत्ति कमाई है। आप अपने परिवार का पिछले 45 साल का आईटीआर दाखिल कीजिए, देश को बताइए कि आपने ये इतनी बड़ी दौलत कहां से कमाई, कौन सा बिजनेस था तुम्हारा, कौन सी खेती बाड़ी थी, कौन से भट्ठे चलते थे तुम्हारे, कौन सा बिजनेस किया है तुम्हारे खानदान ने कि आज तुम पूरी विक्रमादित्य मार्ग की सभी कोठियों के मालिक बन के बैठे हो, बताइए। तो जो खुद चोर होता है, और सर जॉनी मेरा नाम फिल्म का एक बड़ा मशहूर सीक्वेंस है। प्रेमनाथ जो कि विलन है, वो सज्जन कुमार नामक अपने भाई हेमा मालिनी के पिताजी को अपने अड्डे पे कैद कर रखा है बहुत, और बेचारी हेमा मालिनी ढूंढती फिर रही है। तो दोनों भाइयों का संवाद है कि तुझे आखिर मुझसे दिक्कत क्या है, तेरा मेरा कोई क्लैश ही नहीं है, तू मुझसे क्या प्रॉब्लम, तूने मुझे क्यों बंद कर रखा है, तू मुझे क्यों प्रताड़ित करता है? तो बोले साले तुम्हारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि साले तुम बहुत ईमानदार हो, चोरी चकारी तुम नहीं करते, डकैती तुम नहीं करते, माफियागिरी तुम नहीं करते, लड़कीबाजी साले तुम नहीं करते, मतलब शराबखोरी तुम नहीं करते, नशाखोरी तुम नहीं करते। अब साला सारा समाज हमको कंपेयर करता है कि देखो भावा इतना शरीफ है, ये साला इतना बड़ा गुंडा है, इतना बड़ा, बड़ा लुच्चा है, लोफर है, लफंगा है। तो साले अगर तुम बदमाश होते, तुम्हारी शराफत मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। प्रेमनाथ ये बोलता है कि तुम्हारी जो शराफत है ना, ये मुझे जीने नहीं दे रही। सर योगी जी की ईमानदारी समाजवादी पार्टी के इन नेताओं को जीने नहीं दे रही। जो साले इतने चोट्टे हैं, इतने बड़े चोर हैं, और एक तरफ योगी जी की का जीवन खुली किताब है। अरे तुम्हारे अंदर दम है तो लगाओ ना योगी के ऊपर, भाई भतीजा भतीजावाद का, परिवारवाद का, भ्रष्टाचार का, देश को बेचने का आरोप लगाइए।
हैं?
बिल्कुल ठीक बात।
तो, तो योगी की ईमानदारी, योगी की बेदाग छवि इनको दिन रात जीने नहीं देती, सोने नहीं देती। तो सर ये योगी पर निशाना साधने के लिए योगी के नजदीक जो लोग हैं, योगी की जो सहयोगी टीम है, उस पे कीचड़ उछालते रहते हैं। तो अवनीश अवस्थी जी को बाकायदा संग, देखिए ये मामला अवनीश अवस्थी जी का अकेले नहीं है, अल्टीमेटली ये कीचड़ योगी जी पे उछालने की कोशिश थी, इसलिए इसको हल्के में लेने की जरूरत नहीं है।
और बाबा जी एक चीज और देखिए, इस समाज में अगर संबंधित अधिकारी अवस्थी जी ने ये नोटिस लिया है, इसको इसका संज्ञान लिया और संज्ञान लेने के बाद जब इस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं, मैं बताऊं यह एक स्वस्थ समाज के लिए नजीर बनेगी। ऐसे बहुत सारे दुराग्राही लोग जो हैं, जो कि 2017 के बाद सत्ता परिवर्तन होने के बाद एक जो वर्किंग कल्चर उत्तर प्रदेश में बदला है, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति हो, चाहे सरकारी कामों की स्थिति हो, चाहे विभाग में विकास की स्थिति हो, भाई जहां पर अभी भी कहीं करप्शन है, क्योंकि सिस्टम वही है, अधिकारी कर्मचारी वही हैं, कोई नए अधिकारी कर्मचारी नहीं आ जाते हैं जब सत्ता या कोई रिजिम चेंज होता है, तो ये बात अलग है, उस पर भी कार्रवाइयां होती हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, लेकिन एक वर्क कल्चर में फर्क आया है, एक बदलाव हुआ है।
जी।
ऐसे में ये कि एक और इग्नोरेंस की चलो छोड़ दो, इससे आपने जो कहा कि हिम्मत बढ़ती है, और दूसरी बड़ी बात कि आप इस बड़े लेवल पर, भाई ये छोटी बात नहीं है, टीम योगी पर हमला किया गया है, इस लेवल पर अगर इस कार्य, कानूनी कार्रवाई को इनिशिएट किया जाए तो ऐसे जो तत्व हैं जो दुर्भावना से भरे हुए हैं, जो नेगेटिव हैं, किसी के हाँकने जाने पर हाँक हाँक जाते हैं, निकल जाते हैं, इन पर लगाम लगेगी और एक स्वस्थ एनवायरनमेंट जो यूपी में क्रिएट हुआ है उसके रास्ते में जो इस तरह के बहुत ही गंदे, सस्ते और भद्दे अवरोध पैदा करने का प्रयास किया जा रहा है, इस पर लगाम लगेगी।
जी।
इसलिए मैं कह रहा हूं कि अवस्थी जी को नजीर बनानी चाहिए उत्तर प्रदेश में।
बिल्कुल, अवस्थी जी को इतना स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए कि भविष्य में कोई इस प्रकार कोई थुकचट्टा थूक के चाटने की हिम्मत न करे। तो ये सर बहुत जरूरी है और इस फर्जी माफी का बिल्कुल संज्ञान नहीं लेना चाहिए। अवनीश भाई आपने समय दिया, आप कंक्लूड करना चाहें तो कंक्लूड करिए, नहीं तो आज की चर्चा में इतना ही। अवनीश भाई आपने समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद सर। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you very much.
धन्यवाद सर, नमस्कार।